R N RAJ math class में आपका स्वागत है। सर, हम लोग पिछले अध्याय में क्या पढ़े थे? घनमूल पढ़े थे। अध्याय एक में घनमूल पढ़ा था। आज सर कुछ अलग क्वेश्चन पढ़ेंगे, उससे अलग। करा कि क्वेश्चन दिया है कि ज़ीरो दशमलव ज़ीरो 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 आठ का क्या करना है? घनमूल निकालना है। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा सर, दशमलव वाला, सबसे पहले हम पेयर बनाएँगे। तीन तीन का सर हम बता चुके हैं कि घनमूल में तीन तीन का पेयर बनाते हैं। तो मैंने क्या किया सर, एक तीन यहाँ से लिया, एक तीन यहाँ से, जोड़ा बन गया सर। उसके बाद से जो नंबर दिया है आठ, आठ का हम क्या करेंगे, घनमूल निकालेंगे। तो दो से भाग देंगे तो ये चार बार जाएगा, फिर दो से करेंगे तो दो बार जाएगा, फिर दो से करेंगे तो एक बार। हम पहले आपको बता चुके हैं कि घनमूल में कितने नंबर का पेयर बनाते हैं, तीन नंबरों का पेयर बनाते हैं। तो इसका सर आठ का घनमूल निकल के आया दो, तो हमने क्या लिख दिया, दो लिख दिया। कितने नंबर का जोड़ा बनता है, तीन नंबर में, एक जोड़ा इधर से एक जोड़ा इधर से, यानी हमको कितना चाहिए, दो नंबर चाहिए। चलो एक एक दो, यहाँ दशमलव लगा देंगे, ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। चलते हैं सर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि तीन सही तीन बटा में आठ का घनमूल निकालना है। जब भी ऐसा क्वेश्चन आए सबसे पहले इसको भिन्न में कन्वर्ट कर लेंगे, जो सही में दिया है इसको भिन्न में करेंगे। आठ से इसमें गुणा करेंगे, आठ तिरी के चौबीस, और इसको क्या करते हैं, जोड़ देते हैं, यानी सत्ताईस बटा में आठ आ गया। इसको और इससे क्या करते हैं, गुणा करते हैं, और इसको क्या करते हैं सर, योग कर देते हैं। गुणा करने के बाद हम योग कर देंगे, यानी सत्ताईस बटा में आठ आ गया। तो हम सत्ताईस का जब क्या करेंगे, घनमूल निकालेंगे तो तीन से भाग करेंगे तो नौ बार में जाएगा, फिर तीन को इससे नौ में भाग करेंगे तो तीन बार जाएगा, फिर तीन से करेंगे तीन में तो एक बार जाएगा, यानी सत्ताईस का घनमूल कितना निकल के आया सर, तीन आया, तीन तीन नंबर का जोड़ा बनेगा तो। फिर दो से क्या करेंगे, आठ में भाग देंगे तो चार बार, फिर दो से करेंगे तो दो बार में, फिर दो से करेंगे तो एक बार में, यानी आठ का कितना निकल के आया सर घनमूल, दो निकल के आया यहाँ से। तो पहले सत्ताईस है, यानी सत्ताईस का घनमूल कितना निकल के आया है, तीन लिख दिया है मैंने, और आठ का घनमूल निकाले हैं तो दो आया है तो दो मैंने लिख दिया। आपको जहाँ तक मेरी उम्मीद है कि आपको समझ में आ रहा होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कुछ अब इस तरीके क्वेश्चन मिलेंगे, यानी दिया है कि सात सौ उनतीस बटा में तेरह सौ इकतीस का घनमूल ज्ञात करें। तो हम सात सौ उनतीस का घनमूल निकालेंगे तो नौ से जब इसको करेंगे तो इक्यासी बार में कटेगा, फिर नौ से करेंगे तो ये नौ बार में कटेगा, फिर नौ से करेंगे तो एक बार में कटेगा, यानी सात सौ उनतीस का घनमूल निकल के आया मेरा नौ। फिर अब हम तेरह सौ इकतीस का निकालेंगे, तेरह सौ इकतीस है तो निकालेंगे तो ग्यारह से करेंगे तो एक सौ इक्कीस बार में जाएगा, फिर ग्यारह से करेंगे तो ग्यारह बार में जाएगा, ग्यारह से करेंगे तो एक बार में जाएगा। यानी हमने सात सौ उनतीस का निकाला तो नौ आया और तेरह सौ इकतीस का निकाला तो कितना आया, ग्यारह आया, यानी नौ बटा में ग्यारह मेरा क्या आ गया, आंसर आ गया।
आगे चलते हैं सर। कुछ अब इस तरीके के क्वेश्चन मिलेंगे। कह रहा है कि माइनस तीन सौ तैतालीस गुणे पांच सौ तेरह के पावर एक बटा तीन। सर किसी के अगर घात में एक बटा तीन है उसका मतलब क्या करना है, घनमूल ज्ञात करना है। अगर एक बटा दो दिखता है उसका मतलब क्या करना है, हमको वर्गमूल निकालना है। तो माइनस तीन सौ तिरालीस गुणे पांच सौ पंद्रह के घात कितना है, एक बटा तीन, या इसको बोल सकते हैं कि माइनस तीन सौ तिरालीस गुणे पांच सौ पंद्रह पूरे के एक बटा तीन। यानी हम जब तीन सौ तिरालीस का निकालेंगे तो इसको लिख सकते हैं सात गुणे सात गुणे सात, इसलिए कि सात सत्ते उनचास, उनचास सात तीन सौ तिरालीस होता है। और पांच सौ बारह का करेंगे तो लिख सकते हैं आठ गुणे आठ गुणे आठ, यानी कितना होगा, आठ से आठ में गुणा करेंगे तो चौसठ होगा, चौसठ में आठ से गुणा करेंगे तो कितना आएगा, पांच सौ बारह आएगा। यानी हम घनमूल में आपको बता चुके हैं कि हमको तीन नंबर का जोड़ा लेते हैं, तो इसका एक सात निकल आया और इसका कितना निकलेगा, तीन नंबरों में से एक निकलेगा तो आठ निकलेगा, यानी सात गुणे आठ निकला तो सात आठ कितना होगा, गुणा करेंगे तो छप्पन। सर यहां पहले से माइनस लगा है तो मैंने माइनस लगा दिया है, यानी कितना हो गया, सात आठ छप्पन, इसका राइट आंसर हो गया। I hope कि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ रहा होगा। Thank you.